Hello friends, आज की इस वीडियो में हम Indira Gandhi national open university के बैचलर डिग्री प्रोग्राम जैसे कि BAG, BScG, bcomg, इसके अलावा जितने भी बैचलर डिग्री ऑनर्स कोर्सेज हैं, इन सभी का एक compulsory course bevae 181 ability enhancement course on environment के previous five question papers about 250 questions proper correct answer के साथ सोल्व करके प्रोवाइड करने वाले हैं, जो कि आगामी टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये क्वेश्चन पेपर्स दिसंबर 2020 टर्म एंड एग्जाम से स्टार्ट होकर के जून 2023 टर्म एंड एग्जाम तक के सभी जो भी एग्जामिनेशन bevae 181 के ignou के द्वारा कंडक्ट किए गए हैं सभी सम्मिलित हैं। तो वीडियो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में आपके सामने होगी। और इसके अलावा पहले मैं एग्जाम पैटर्न बता दूं, bevae 181 का एग्जामिनेशन आपका ओएमआर सीट पे करना होता है, 50 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, 2 आवर्स टाइम फ्रेम होता है। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दिसंबर 2020 टर्म एंड एग्जाम जो कि आपका फरवरी 2021 में देरी से कंडक्ट किया गया था, तो उसके क्वेश्चन सबसे पहले देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में, उसके बाद हिंदी मीडियम में, इसी तरह बहुत जल्दी स्पीड में वीडियो कवर करेंगे ताकि सभी करेक्ट आंसर्स आपको मिल सकें। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, in which of the following reports books was sustainable development formally defined for the first time. तो इसका आंसर आपका होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, आवर कॉमन फ्यूचर। हिंदी में देखा जाए तो निम्नलिखित में से किस रिपोर्ट पुस्तक में सतत विकास को सबसे पहले औपचारिक रूप से परिभाषित किया गया? तो option number 3 our common future answer आपका सही रहेगा। अभी क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आते हैं। तो question number second, which one of the following is not one of the 17 sustainable development goals adopted by UN, यानी कि यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जो 17 सतत विकास के लक्ष्य निर्धारित किए गए थे उनमें से इनमें कौन सा नहीं है। क्वेश्चन बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है, इसमें नहीं है पूछा गया है, मतलब 3 लक्ष्य इसमें से हैं, एक नहीं है, तो वो नहीं है वाला आपका आंसर आपको फाइंड आउट करना है, वो है tourism and travel. Option number 4 is correct answer. Hindi में देखा जाए तो क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया है, पर्यटन और यात्रा आपका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं, which one of the following is an example of human modified environment. तो कुछ एनवायरमेंट ह्यूमन मेड हैं, कुछ मॉडिफाइड हैं, तो आपको अकॉर्डिंगली क्वेश्चन पढ़ना है बहुत ध्यान से, क्योंकि क्वेश्चन में मिस्टेक ना करें। तो ऑप्शन नंबर 3 का आपका ऑर्चार्ड्स हैं, ये आपका ह्यूमन मॉडिफाइड एनवायरमेंट है, बाकी तीनों ह्यूमन मेड एनवायरमेंट हैं। ऑप्शन नंबर 2 आपका सही उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर 3 का। निम्नलिखित में से कौन सा मानव परिवर्तित पर्यावरण का उदाहरण है? तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि फलोद्यान आपका सही उत्तर है। अभी क्वेश्चन नंबर 4 पहले हिंदी में देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसमें वन महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाते हैं? तो आपका इसका रीजनरेशन ऑफ CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड के पुनर्जनन में महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाते हैं। यहाँ पे आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 4 का।
In which of the following do forests play not play a significant role? तो तीन में प्ले करते हैं, एक में नहीं करते हैं। सॉइल फॉर्मेशन फॉरेस्ट करते हैं, वाटर कंजर्वेशन करते हैं और मॉडरेशन ऑफ क्लाइमेट भी करते हैं, क्योंकि वर्षा वगैरह वनों के कारण ही होती है। तो रीजनरेशन ऑफ CO2 आपका सही उत्तर होगा, ये नहीं है जो रोल वन के द्वारा प्ले किया जाता है वो रोल नहीं है। क्वेश्चन नंबर पांच, which one of the following regions covers more than 50% plant species in the world? तो क्वेश्चन नंबर पांच को बहुत ध्यान से पढ़ें, तो इसका आपका आंसर है कि tropical rain forest, option number one is correct. Hindi में देखा जाए तो हिंदी में आपको दिखा देता हूं, निम्नलिखित में से विश्व के कौन से क्षेत्र में 50% से अधिक पौधों की प्रजातियां पाई जाती है? उष्णकटिबंधीय वर्षावन के अंदर, ऑप्शन एक आपका सही उत्तर होगा। अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। Crown fire mostly takes place in which of the following forests? Question number six का डेंस फॉरेस्ट आपका करेक्ट आंसर है, यानी कि घने वनों में क्राउन फायर जनरली लगती है। तो आप देख सकते हैं निम्नलिखित वनों में से किन में अधिकतम छत्राग्नि होती है? तो सघन वन में आपकी अत्यधिक छत्राग्नि होती है। Question number seven, communities residing near waste disposal sites receiving less economic benefits than the communities generating the waste represents. तो किस तरह की इनिक्विटी को रिप्रेजेंट करती है? क्वेश्चन नंबर सात आपका ज्योग्राफिकल इनिक्विटी आपका करेक्ट आंसर है। हिंदी में देखा जाए तो आपके सामने है, अपशिष्ट निपटान स्थलों के पास रहने वाले समुदायों को अपशिष्ट उत्पन्न करने वाले समुदायों से कम आर्थिक लाभ मिलते हैं। यह वाक्य किस असमानता को व्यक्त करता है? भौगोलिक असमानता, ऑप्शन चार आपका सही उत्तर इसमें होगा। अभी क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। Which one of the following communities does not have a strong sense of stewardship? तो आपकी आंसर है urban community, option one correct है। और आपका हिंदी में देखा जाए, निम्नलिखित में से किस समुदाय में प्रबंधनकर्ता का प्रबल बोध नहीं होता है? तो शहरी समुदाय के अंदर प्रबल बोध नहीं होता है। Question number nine, which one of which of the following views considers nature as mother and that she can not be tamed? Nine का आपका Indian view is correct answer, option number two. Question number nine का ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट आंसर है। भारतीय मत, निम्नलिखित में से कौन सा मत प्रकृति को मां के रूप में और जिसे साधित नहीं किया जा सकता मानता है? तो भारतीय मत ऐसा मानता है। क्वेश्चन नंबर दस, जल चक्र को संचालित करता है, तो इसका आपका नंबर टू सूर्य सही उत्तर होगा। और इंग्लिश में देखा जाए तो the water cycle is driven by the sun. Question number eleven, chemosynthetic bacteria are, तो क्या होते हैं ये? क्वेश्चन नंबर इलेवन का आपका सही उत्तर होगा autotrophs, option number third is correct, autotrophs. और question number twelve, life does not exist beyond fill in the blanks metres above mean sea level.
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आपका चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से six thousand metres correct answer है। समुद्र मध्यम जो बेस मीन सी लेवल है उसके 600 मीटर से ऊपर आपकी लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती है। तो बहुत सही क्वेश्चन है। औसत समुद्र स्तर से छह सौ छः हज़ार मीटर ऊपर के बाद जीवन नहीं पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, in an ecosystem the decomposition of organisms takes place by, तो जो ऑर्गेनिजम्स का डिकम्पोजिशन किसके द्वारा किया जाता है इकोसिस्टम के अंदर? तो आपका इसका क्वेश्चन नंबर थर्टीन का रिड्यूसर्स करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। हिंदी में देखा जाए तो पारिस्थितिक तंत्र में जीवों का अपघटन किसके द्वारा होता है? तो आप लोगों का इसका रिड्यूसर्स का हिंदी है विघटक करेक्ट आंसर है। और इसके बाद question number fourteen, the increase in population between ten thousand B C and about eighteen hundred A D coincided with the, तो चार ऑप्शन दिए गए हैं किसके साथ कोइंसाइड करता है, जो पॉपुलेशन में ग्रोथ हुई थी, इंक्रीज हुई थी, तो इसका आपका ग्रोथ इन एग्रीकल्चर के साथ कोइंसाइड करता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, during the fourteen century more than half of the population of Europe and Asia was killed due to. Question number fifteen, तो बुबोनिक प्लेग एक बीमारी थी जिसके कारण फोर्टीन सेंचुरी में हाफ पॉपुलेशन यूरोप और एशिया की मौत के घाट उतर गई थी। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह हो चुका है। Question number sixteen, which one of the following is not a genetic disease, इनमें से कौन सा जेनेटिक जेनेटिक डिजीज नहीं है, जेनेटिक रोग नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर सोलह आपका जो मलेरिया है ये एक जेनेटिक डिजीज नहीं है, मच्छर के द्वारा फैलता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, करेक्ट आपके जो करेक्ट मैचेज हैं आपको सही मिलान करना है। कुछ यहाँ पे एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस दिए गए, कुछ कैटेगरीज दी गई है, तो इसमें आप सही मिलान करेंगे तो ऑप्शन नंबर दो आपका सही आता है। ये जो पॉइजन है ये एक केमिकल है, उसके बाद जो नॉइज है ये आपकी फिजिकल है, ओवर क्राउडिंग है ये आपकी सोशियोलॉजिकल है, और एलर्जेंस जो है आपका ये बायोलॉजिकल है। तो ये आपका सही उत्तर है option number two. Question number अभी नेक्स्ट पे आते हैं, इन एक एटीन पे, in a coniferous forest the soil is, मतलब कोनिफेरस जो वन है फॉरेस्ट है उनकी मिट्टी कैसी होती है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो एसिडिक एंड मिनरल डिफिशियंट मिट्टी होती है, option number two is correct. Question number nineteen पे, the organisms which are attached to stems and leaves of rooted plants are known as. Question number nineteen आपका periphyton is correct answer, option number तीन करेक्ट है। हिंदी में देख लेते हैं, ऐसे जीव जो जड़ जमाए पौधों के तने और पत्तियों से संलग्न रहते हैं उन्हें परिपादप कहा जाता है। Question number बीस, in an ocean the ozone showing the zone showing the maximum variability in terms of temperature, light, salinity and moisture is.
तो इसका क्या उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर 20 का? आपकी जो ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट आंसर है, लिटोरल जोन। हिंदी में देख लेते हैं, महासागर के जिस मंडल में तापमान, प्रकाश, लवणता व आर्द्रता सबसे अधिक परिवर्तनशील होते हैं उसे वेलांचली मंडल कहा जाता है। ऑप्शन एक आपका सही है। अभी क्वेश्चन नंबर 21 पे आते हैं। 21 नंबर क्वेश्चन है, an estuary is a transitional zone representing. 21 का आपका आंसर है unique ecological feat, sorry unique ecological features, option 4 correct answer है। और हिंदी में देखा जाए तो 21 का है, ज्वारोन्मुख एक संक्रमण क्षेत्र होता है जो बेजोड़ पारिस्थितिकीय लक्षणों तथा जीवित समुदायों को प्रति, का प्रतिनिधित्व करता है। 21 का ऑप्शन 4 करेक्ट है। 22 पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वन कटाई का प्रमुख कारण है? तो यहाँ पे आपकी वन में आग है, ये वनोन्मूलन का प्रमुख कारण है। Question number 22, which of the following is a major cause of deforestation? This is forest fires. Question number 23, passenger pigeon is the perfect example of loss of species due to. तो अभी मैं क्वेश्चंस जो कवर कर रहा हूं, अगर आपको इनमें से, वैसे मैंने अपनी तरफ से ignou की मटेरियल से करेक्ट आंसर्स लेने की पूरी कोशिश की है और 99 से भी ज़्यादा परसेंट आंसर्स करेक्ट हैं ऐसा मैं कह सकता हूं। लेकिन अगर आपको इनमें कोई इनकरेक्ट लगता है तो लॉजिकल आप लोग परफेक्ट पेज नंबर के साथ आप हमें बताएं ताकि हम उसको कमेंट में पिन कर सकें और बाकी अदर स्टूडेंट उसको देख सकें, तो ज़रूर, लेकिन प्रूफ के साथ। क्वेश्चन नंबर 23 पे आते हैं। तो आप लोगों का पैसेंजर पिजन है, लॉस ऑफ स्पीसीज किसके कारण हुआ, किसका परफेक्ट एग्जाम्पल है, तो ये आपका आएगा सेलेक्टिव डिस्ट्रक्शन का, फॉर फूड का करेक्ट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर 4। जो आपके यात्री कबूतर किसके कारण प्रजाति के ह्रास का आदर्श उदाहरण है, खाद्य के लिए चयनात्मक विनाश, ये कारण रहा है। The weed which causes enormous damage in fish and rice crop is, तो जो आप लोगों की मछली और चावल की खेती में सबसे ज़्यादा नुकसान करने वाला जो कीड़ा कह सकते हो वो कौन सा है या क्या नुकसान सबसे ज़्यादा करता है, तो आपका इसमें आएगा वाटर हाईनेक। तो पहला ऑप्शन आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 24 का, जलकुंभी मछली एवं चावल की फसलों की अत्यधिक हानि करने वाला खरपतवार है। Question number 25, artificial insemination has been useful for the conservation of, तो 25 का आपका इसके एलिफेंट्स करेक्ट आंसर है, हाथी। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन जो हाथी के कंजर्वेशन के लिए सबसे यूजफुल पाया गया है। क्वेश्चन नंबर 26, which one of the following is not a major characteristic feature of biodiversity hotspot. Biodiversity hotspot यानी कि विविधता है, उसका सबसे मेजर कैरेक्टरिस्टिक कौन सा नहीं है ये पूछा गया है, तो नोट कौन सा नहीं है इस चीज़ पे आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे आपका option one, option number 4 correct है, large number of exotic species. Hindi में देखा जाए तो निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता हॉटस्पॉट की मुख्य विशेषता नहीं है? बड़ी संख्या में विदेशी प्रजातियां।
अभी क्वेश्चन नंबर 27 पे आते हैं, which one of the following areas in India is a hotspot of biodiversity. तो बायोडाइवर्सिटी का हॉटस्पॉट वेस्टर्न घाट है, आपकी बुक में बहुत अच्छे से लिखा है, ऑप्शन 2 करेक्ट है। पश्चिमी घाट जो है हॉटस्पॉट ऑफ बायोडाइवर्सिटी है, आप कह सकते हैं। Question number 28, which one of the following has the maximum genetic diversity in India. Bharat में किसकी सबसे अधिक जेनेटिक डाइवर्सिटी यानी कि विविधता है, तो इसमें आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 28 में भारत में निम्नलिखित में से किन में से सबसे अधिक आनुवंशिक विविधता पाई जाती है? मैंगो के अंदर, आम के अंदर, ऑप्शन 3 करेक्ट है। Question number 29, which of the following has maximum percentage of availability of water. तो क्वेश्चन नंबर 29 का आपका आएगा ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट वाटर आंसर है, ग्राउंड वाटर। निम्नलिखित में से किस प्रकार के जल की अधिकतम प्रतिशत उपलब्धता होती है? तो भौम जल की। अभी क्वेश्चन नंबर 30 पे आते हैं, among the ecosystems mentioned below where can one find maximum biodiversity. तो इसमें जो नीचे इकोसिस्टम लिखे हैं इसमें सबसे अधिक विविधता या जैव विविधता कहाँ पर पाई जाती है, ये पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 30 में। तो इसका आपका आएगा coral reefs, coral reefs correct answer है। ऑप्शन नंबर 3 हिंदी में दिखा देते हैं। निम्नलिखित पारिस्थितिक तंत्र में से किस एक में सबसे अधिक जैव विविधता पाई जाती है? प्रवाल भित्ति में। और क्वेश्चन नंबर 31, पृथ्वी पर पाया जाने वाला कितना जल हम सबके लिए आसानी से उपलब्ध है? तो इसका आंसर है 1% जल आसानी से उपलब्ध है। इंग्लिश में देखें तो how much water on the earth is readily accessible for human use, तो 1% आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 32, the soil which is low in organic matter and has low fertility in India is. तो क्वेश्चन नंबर 32 आपका इसमें आएगा soil of desert region, option 3 correct है। Question number 33, which of the following is not a practice use to prevent soil erosion. मृदा अपरदन के लिए को बचाने के लिए कौन सी इसमें से मेथड या विधि नहीं अपनाई जाती है? तो क्वेश्चन नंबर 33 आप देख सकते हैं इसका ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट है, जो कुल विधि है ये नहीं अपनाई जाती है। बाकी तीनों मृदा अपरदन की रोकथाम के लिए बांध भी बनाया जाता है, घास पात से ढका जाता है, आर्द्रता का संरक्षण किया जाता है, ये एक नहीं अपनाई जाती, इसलिए ऑप्शन 2 आपका करेक्ट होगा। अभी क्वेश्चन नंबर 34 पे आते हैं, identify the conventional source of energy from the following. तो 34 का है atomic energy, correct answer. 35, a biomass gasifier converts, तो बायोमास गैसीफाई, गैसीफायर किसको किसमें कन्वर्ट करता है ये पूछा गया है। तो ये सॉलिड को गैस में कन्वर्ट करता है, solid fuel to gaseous fuel, option 1 correct answer है। इसके बाद आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 36 पे, the most suitable fuel for a fuel cell is, तो hydrogen is most suitable fuel for fuel cell.
तो question number 37, the five biophysical carrying capacity is fill in the blanks population that can be supported by the resources of the planet at a given level of technology. Question number 37, the maximum correct answer है, तो मैक्सिमम आंसर इसका होगा। अभी हिंदी में दिखा देता हूं दोनों क्वेश्चंस। ईंधन सहन के लिए सबसे उपयुक्त ईंधन हाइड्रोजन है। जैव भौतिक धारण क्षमता वह अधिकतम जनसंख्या है जिसे प्रौद्योगिकी के दिए गए स्तर पर ग्रह के संसाधनों द्वारा समर्थित किया जा सकता है। Question number 38, which of the following is not a green house gas. तो कौन सी इसमें से ग्रीन हाउस गैस नहीं है ये पूछा गया है। तो क्लोरीन एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है। उनतालीस, which of the following is not related to climate change. तो इसमें कुछ लिखे हैं प्रोटोकॉल्स और कुछ कमेटीज, तो इनमें से कौन सी है जो कि क्लाइमेट चेंज यानी कि मौसम के बदलाव में के से संबंधित नहीं है, मौसम के मौसम के बदलाव से संबंधित नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 39 का आपका जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है ये संबंधित नहीं है क्लाइमेट चेंज से। और इसके बाद 40 नंबर क्वेश्चन है, the ozone layer is present in which of the following range of atmosphere. तो जो ओजोन लेयर है, ओजोन परत है, हमारे किस पर्यावरण में या वातावरण में किस रेंज में उपलब्ध रहती है उसके बारे में पूछा गया है। तो आपका स्ट्रेटोस्फीयर में रहती है जो कि 15 टू 50 किलोमीटर है। ऑप्शन 2 करेक्ट आंसर है 40 का। वायुमंडल के ऑप्शन 2 15 से 50 किलोमीटर परास में ओजोन परत उपस्थित होती है। अभी क्वेश्चन नंबर 41, the pH of the rainfall was measured to be as per the following at 4 places, तो which had place had the acid deposition. तो एसिड डिपोजिशन वहां पे होती है जहां पे पीएच वैल्यू लेस देन 5.7 रहती है। तो इसमें जो भी 5.7 से कम है वो करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन ए करेक्ट है। ऑप्शन 1 जो 5.5 है यहाँ पे एसिड डिपोजिशन होगी, बाकी जगह पे नहीं होगी। तो ये ध्यान रखना फार्मूला जो मैंने आपको बताया है, किसी भी रूप में क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 42, which of the following chemicals is responsible for ozone depletion. Ozone depletion के लिए निम्नलिखित में से कौन सा केमिकल उत्तरदायी है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो इसका आपका ऑप्शन 3 करेक्ट है। अभी क्वेश्चन नंबर 43 पे आते हैं, which of the following animals excretes very concentrated urine. तो क्वेश्चन नंबर 43, कौन सा जीव प्राणी अत्यधिक सांद्रित मूत्र का विसर्जन करता है? तो आपका रात्रिचर रोडेंट यानी कि कृतंक कह सकते हैं आप हिंदी में, और इंग्लिश में देखा जाए तो नोक्चुरल रोडेंट्स आपका सबसे अधिक सांद्रित मूत्र का विसर्जन करता है, कंसंट्रेटेड यूरिन, यूरिन का विसर्जन करता है। तो क्वेश्चन नंबर 43 हो चुका है। 44 पे आते हैं, which of the following is an example of non point source of pollution. तो क्वेश्चन नंबर 44 का है run off from agriculture fields.
Question number 45, when was the air prevention and control of pollution act enacted? 45 Hindi में देखा जाए तो वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम कब बनाया गया था? आपका 1981 में बनाया गया था। अभी क्वेश्चन नंबर 46 पे आते हैं, the main objective of UNFCCC relates to, इसके लिए आपका सही उत्तर होगा green house gas. Which is not a waste minimisation method, तो वेस्ट मिनिमाइजेशन मेथड कौन सा नहीं है, कौन सी अपशिष्ट न्यूनीकरण विधि नहीं है? 47, तो landfill is not a waste minimisation method, option 4 landfill निस्तारण एक विधि नहीं है, ऑप्शन 4 करेक्ट है 47 का, आप देख सकते हैं। अभी क्वेश्चन नंबर 48 पे आते हैं, which is the best method for disposal of hospital and toxic waste, तो आपका incineration is best method for disposal of hospital and toxic waste. 48 का ऑप्शन नंबर आपका भस्मीकरण सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 49 पे आते हैं, जल स्रोतों में जीवों की उपस्थिति के आकलन के लिए कौन सी विधि प्रयुक्त की जाती है? तो इसका आपका करेक्ट आंसर है एमपीएन। इसके बाद नेक्स्ट आपका एनबीए की स्थापना किस अधिनियम के अंतर्गत की गई थी? तो इसके लिए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, यानी कि पहला ऑप्शन आपका 50 का करेक्ट है। और इसी के साथ ही अभी एक पेपर खत्म होता है, अभी सेकंड क्वेश्चन पेपर पे हम आएंगे। तो सेकंड है आपका, इसके बाद दिसंबर 2021 टर्म एंड एग्जामिनेशन जो कंडक्ट किया गया था दिसंबर 2021 में, अभी इसके 50 क्वेश्चंस, तो इसी तरह टोटल 5 क्वेश्चन पेपर है, तो इनको आप पढ़ेंगे तो मैक्सिमम चांसेस है कि इनमें से बहुत से क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो अभी दिसंबर 2021 टर्म एंड एग्जाम के पहले क्वेश्चन पर, which one of the following is an example of man made environment, तो पहला क्वेश्चन है कौन सा मानव निर्मित पर्यावरण का उदाहरण है? तो खेत यानी कि क्रॉप फील्ड्स आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर 3 क्रॉप फील्ड्स। क्वेश्चन नंबर 2, who coined the term possibilism, possibilism term को किसने क्वाइन किया था या किसने खोज की थी, कह सकते हो किसने यूज किया था सबसे पहले? तो ल्यूसिन फेविरे, इन्होंने पहले पॉसिबिलिज्म टर्म का प्रयोग किया था। और क्वेश्चन नंबर 3, which one of the following is not one of the 17 sustainable development goals, जो सतत विकास के 17 लक्ष्य हैं ये आपको अच्छे से याद होने चाहिए क्योंकि बहुत से क्वेश्चंस इनसे पूछे जाते हैं और एक क्वेश्चन लगभग हर बार रिपीट हो रहा है और पूछा यही जाता है कि कौन सा इनमें से नहीं है, तो आपको फाइंड आउट करना होता है तो कौन सा नहीं है। Life on air is not one of the 17 sustainable development goals, बाकी तीनों हैं और एक लाइफ ऑन एयर नहीं है। क्वेश्चन नंबर 4, holding meeting in a remote location to minimise public participation is an example of, प्रोसीजरल इनिक्विटी। अभी हिंदी में देखेंगे, आपको अच्छे से समझाते हैं, तो बाकी क्वेश्चन आप हिंदी में इजी से देख सकते हैं। अभी जन भागीदारी को कम करने के लिए सुदूर स्थानों में बैठक आयोजित करना किसका उदाहरण है? तो आपका कार्यविधिक असमानता का उदाहरण है। अभी क्वेश्चन नंबर पाँच पे आते हैं। Which of the following views towards nature was proposed as an alternative to patriarchal system of domination? तो इसका अल्टरनेटिव कौन सा है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पाँच में इको फेमिनिज्म आपका ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर इसमें होगा, इको फेमिनिज्म। हिंदी में देखें तो प्रकृति के प्रति निम्नलिखित में से किस एक विचार को पितृसत्तात्मक वर्चस्व प्रणाली के विकल्प के रूप में प्रस्तावित किया गया था? पांच का आपका पारिस्थितिकी नारीवाद करेक्ट आंसर है। अभी क्वेश्चन नंबर छः पे आते हैं। एनविस का मुख्य केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो एनविस का मुख्य केंद्र दिल्ली के अंदर स्थित है। और हिंदी इंग्लिश में देखें तो main centre of ANVIS is located at Delhi. अभी नेक्स्ट पे आते हैं, primary consumers are, question number seven, herbivores are primary consumers, सबको पता है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ, the following components sulphates in water, acid and fossil fuel are part of the कौन से साइकिल का एग्जाम्पल है? तो सेडिमेंट्री साइकिल जो है इसका एग्जाम्पल है, इसमें प्रयोग किए जाते हैं। और आप देख सकते हैं दिए गए घटक पानी में सल्फेट, अम्लीय वर्षण और जीवाश्म ईंधन अवसादी चक्र के भाग हैं। Question number नौ, in ecological succession the final stage is termed as, इसे क्लाइमैक्स कम्युनिटी कहा जाता है, जो कि इकोलॉजिकल सक्सेशन के अंदर फाइनल स्टेज होती है उसे क्लाइमैक्स कम्युनिटी कहा जाता है। और हिं-, हिंदी में देखें तो हिंदी में आप देख सकते हैं पारिस्थितिक अनुक्रम में अनुक्रम की अंतिम अवस्था को चरम समुदाय कहा जाता है। और पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का ह्रास किस रूप में होता है? ये होता है आपका हीट एनर्जी, यानी कि उष्मीय ऊर्जा के रूप में। इंग्लिश में देखें तो in an ecosystem energy is lost in the form of heat energy. Question number ग्यारह, at global level the region most prone to natural calamities is, तो आपका option number two Asia correct answer है। और हिंदी में देखें तो विश्व स्तर पर कौन सा प्राकृतिक आपदाओं के लिए सबसे अधिक प्रवण क्षेत्र है? तो Asia. Question number twelve, among the following factories which is not in the Taj trapezium zone. Taj trapezium zone Taj की सुरक्षा के लिए बनाई गई है, इसमें कुछ फैक्ट्रीज प्रतिबंधित हैं, तो उनमें कौन सी नहीं है? Not, which is not in Taj trapezium zone, ये पूछा गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। तो मथुरा शुगर फैक्ट्री है वो ताज ट्रेपेजियम जोन में नहीं है। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। और इसके बाद हम आते हैं ऑप्शन तीन करेक्ट है। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर, Silent Valley is the narrow valley of which river? तो ये कुंथी रिवर है, इसकी नैरो वैली है। The world population around 800 BC was approximately 800 BC में विश्व की कितनी जनसंख्या थी लगभग, ये पूछा गया है। तो कुछ जगह 8000 बीसी भी लिखा है, कुछ जगह 800 बीसी लिखा है। तो इसका जो बुक में आपका करेक्ट आंसर है वो 5 मिलियन है बुक से, तो ये जरूर याद रखना आपको। The temperate deciduous forest have, question number 15, तो ये आपके 40 से 50 मीटर हाइट के ब्रॉड लीव्स, चौड़े पत्ते वाले होते हैं। टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट्स उनके पास होते हैं। शीतोष्ण पर्णपाती वनों में पतली और चौड़ी पत्ती वाले 40-50 मीटर ऊंचाई वाले वृक्ष पाए जाते हैं। और इसके बाद in India teak and bamboo are common in, किन प्रकार भारत में टीक एवं बांस के पेड़ साधारणतः कहाँ पाए जाते हैं? ट्रॉपिकल सीजनल फॉरेस्ट में, उष्णकटिबंधीय मौसमी वनों में। ऑप्शन एक आपका सही उत्तर होगा, tropical seasonal forest. Question number 17, in Indian grassland grassland ecosystem the biomass peaks in the period between, तो कब पीक पे रहता है बायोमास? तो आपका 17 नंबर का सितंबर टू अक्टूबर करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर 3। An example of lotic fresh water ecosystem is, 18 number question, lotic अलवणीय जलीय पारितंत्र का उदाहरण कौन सा है? तो इसका नदियां यानी कि रिवर आपका उदाहरण है। Question number 19, insecticides particularly DDT led to the reduction of population of, तो क्वेश्चन नंबर 19, तो डीडीटी जो बर्ड, ईगल्स एटसेट्रा है, इनकी पॉपुलेशंस को कम करने के लिए उत्तरदायी है, ये है आंसर आपका। हिंदी में कीटनाशक विशेष रूप से डीडीटी ने किसकी आबादी सबसे कम की है? तो चिड़ियों की कह सकते हो आप, पक्षियों की कह सकते हो। Question number 20, study rehabilitation of the great Indian rhinoceros was hampered because. Question number 20, विशाल भारतीय गैंडे का स्थायी पुनर्वास किसके कारण बाधित हुआ था? तो इसका आपका रिंडरपेस्ट डिजीज के कारण कह सकते हैं। Question number option number third is correct, rinderpest जो रोग फैला था उसके कारण इनका सबसे अधिक प्रभावित हुआ था। अभी हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे, तो 20 का ऑप्शन 3 करेक्ट है। The problem of invasive species is likely to increase due to, question number 21 climate change correct answer है। Alien species which is known to cause skin allergies each. Question number 22, विदेशी प्रजाति जो त्वचा की एलर्जी पैदा करती है वो आपकी ऑप्शन नंबर 3 सही उत्तर है, पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस। इंग्लिश में भी पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस आपका करेक्ट आंसर है। Question number 23, question number 23 पे आते हैं।
Which of the following is not a criteria for designation of biodiversity hotspots? Biodiversity hotspots को चिन्हित करने का कौन सा क्राइटेरिया नहीं है, ये पूछा गया है। तो आपका इसका ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट है, लेसर इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन, यानी कि अपेक्षाकृत अपेक्षाकृत कम अंतर्जातीय स्पर्धा जैव विविधता हॉटस्पॉट के पदनाम के लिए एक मानदंड नहीं है। अभी क्वेश्चन नंबर 24 पे आते हैं, biodiversity of a geographical region represents, तो ज्योग्राफिकल रीजन है, भौगोलिक क्षेत्र की बायोडाइवर्सिटी किसको रिप्रेजेंट करती है, ये पूछा गया है। तो आपका ऑप्शन ए करेक्ट है, genetic diversity present in the dominant species of the region. अभी क्वेश्चन नंबर 25 पे आते हैं, which one of the following animals is found in only in Western Ghats, only पश्चिमी घाट के अंदर कौन से कौन सा जानवर पाया जाता है, ये पूछा गया है 25 में। तो मालाबार ग्रे हॉर्नबिल है, ये पाया जाता है आपका सिर्फ और सिर्फ पश्चिमी घाट में। ऑप्शन टू करेक्ट है। The main source of water for lakes and rivers is, तो झीलों और नदियों के लिए पानी का मुख्य सोर्स कौन सा है, ये पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 26 में। तो रन ऑफ है, ये आपका सही उत्तर ऑप्शन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, which of the following is not true for red soil, तो सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन चार करेक्ट है, it is good for crops of cotton, rice and groundnut. उसके बाद क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पे आते हैं, एन एक्वीफायर इज, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, तो एक्वीफायर क्या है, ये है a layer of rock through which water percolates down, ये एक्वीफायर कहा जाता है हिंदी में देखा जाए तो। अट्ठाईस नंबर, जलभर वो होता है जो पत्थरों की वह परत जिससे होकर वह नीचे अंतर्स्रावित होता है, वह जलभर कहलाता है। अभी क्वेश्चन नंबर उनतीस, the most effective treatment of alkaline soil is to apply, जो अल्कलाइन मिट्टी है उसका सबसे अच्छा ट्रीटमेंट क्या है उपजाऊ बनाने के लिए, तो जिप्सम अप्लाई किया जाता है, ये सबसे अच्छा ट्रीटमेंट है। क्वेश्चन नंबर तीस, from which of the following types of sources can energy be harnessed using photovoltaic cell. Question number तीस आपका निम्नलिखित स्रोतों के प्रकारों में से किससे ऊर्जा प्रकाश वोल्टीय सेलों द्वारा प्राप्त की जा सकती है, तो सूर्य यानी कि सन आपका सही उत्तर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फर्स्ट पे आते हैं, तो थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, the first wave tidal energy plant was established in India at, तो आपका इसका सही उत्तर होगा तिरुवनंतपुरम के विजिहम विंजीहम में आप लोगों का पहला wave tidal energy plant establish किया गया भारत में। और बत्तीस number question, the largest coal producing country in the world, कोयले का सर्वाधिक उत्पाद सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश विश्व में कौन सा है, तो इसमें आप लोगों का फर्स्ट ऑप्शन है जो सबसे पहला है चाइना फर्स्ट नंबर पे है, सेकंड यूएस है और थर्ड इंडिया है, ये आपको याद रखना है। सेकंड पूछा जाए तो यूएस, थर्ड पूछा जाए तो इंडिया। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, the maximum population that can be supported by the resources of the planet at a given level of technology, वो क्या कहलाती है, तो आपकी बायोफिजिकल कैरिंग कैपेसिटी कहलाती है।
ये आपका ऑप्शन वन करेक्ट है। और हिंदी में देखें थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, वह अधिकतम जनसंख्या जिसे प्रौद्योगिकी के दिए गए स्तर पर पृथ्वी के संसाधनों द्वारा समर्थित किया जाता है वह जैव भौतिक धारण क्षमता कहलाती है। ऑप्शन एक सही है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे आते हैं। Among the following which one is the major contributor to green house effect. तो ग्रीन हाउस इफेक्ट का सबसे मेजर कंट्रीब्यूटर कौन है इनमें से, तो ये पूछा गया है आपका, तो ऑप्शन फोर करेक्ट है, वाटर वेपर, मेरे हिसाब से ये सही है। बाकी अगर आपको कोई और आंसर सटीक मिलता है तो आप प्रूफ के साथ हमें बताइए। और क्वेश्चन नंबर पैंतीस, which of the following statements is correct for the ultraviolet radiation. Ultraviolet तरंगों के लिए कौन सी स्टेटमेंट, स्टेटमेंट यानी कौन सा तथ्य सबसे सही है, ये पूछा गया है पैंतीस नंबर क्वेश्चन में। तो ये आपके बुक में दिया गया है और बुक से आपका आंसर एग्जैक्टली जो लिया गया है ऑप्शन नंबर थर्ड है, you ultraviolet alpha is not absorbed by the ozone layer आप कह सकते हैं। You ultraviolet alpha ozone परत द्वारा अवशोषित नहीं होता है, ये सही उत्तर आपका है। और इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, thirty six, which one of the following can cause skin cancer and cataract in humans. तो मानव में स्किन कैंसर और मोतियाबिंद आप कह सकते हैं किसके कारण होता है, तो ये आपका अल्ट्रावायलेट बी रेडिएशन के कारण होता है। वैसे अल्ट्रावायलेट में जो बीटा रेडिएशन है उसके द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, which one of the following is a secondary pollutant. Ozone is secondary pollutant आप कह सकते हैं। इसके बाद अड़तीस number question, the standard level of R S P M क्या है, तो स्टैंडर्ड लेवल है आपका sixty microgram per cubic metre. Question number उनतालीस, the Kyoto protocol deals with which environmental issue. Kyoto protocol किस पर्यावरणीय प्रॉब्लम यानी कि इश्यू से डील करता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, तो आपका ग्रीन हाउस गैस इमिशन से डील करता है, इस इश्यू से डील करता है। और चालीस number question, hotspots are region of high, तो इजी क्वेश्चन है, डाइवर्सिटी यानी कि विविधता के रीजन होते हैं। चालीस नंबर हो चुका है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, what is the main aim of the 1987 amendment of air prevention and control of pollution act 1981। तो जो एयर एक्ट उन्नीस सौ इक्यासी का उन्नीस सौ सतासी में जो अमेंडमेंट किया गया था उसका मेन एम क्या था। इकतालीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है, to enable an integrated approach to environmental problems. Question number बयालीस, तो बयालीस क्वेश्चन का है, the forest act was enacted in which year. Forest conservation act किस वर्ष में पारित किया गया या बना था, इनेक्ट किया गया था, लागू किया गया। क्वेश्चन नंबर बयालीस का आपका नाइनटीन एटी करेक्ट आंसर है।
अभी क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, which convention took up the protection of ozone layer. तो ओजोन लेयर का बचाव करने के लिए कौन सी कन्वेंशन कंडक्ट की गई थी आप कह सकते हैं। किस सम्मेलन में ओजोन परत की सुरक्षा को शामिल किया गया आप कह सकते हैं। तो वियना कन्वेंशन जो है इसमें ओजोन परत की सुरक्षा को शामिल किया गया। Question number forty four, which one of the following is generally not a recyclable waste. तो 44 मेडिकल वेस्ट है, रिसाइक्लेबल नहीं है जनरली। पैंतालीस, which one of the following is not a method of waste minimisation. तो क्वेश्चन नंबर इसका आपका है वेस्ट मिनिमाइजेशन मेथड कौन सा नहीं है पैंतालीस का। तो treatment of waste is not a waste minimisation method, ये तो एक ट्रीटमेंट हो गया, कम करने के लिए कोई विधि नहीं है। इजी क्वेश्चन है बहुत। Which one of the following is not a method of disposal of hazardous waste. तो सैनिटरी लैंडफिल्स एक हजार्डस वेस्ट को डिस्पोज करने का मेथड नहीं है। सैंतालीस number question, which one of the following is not correct in the context of biodiversity in India. Bharat में बायोडाइवर्सिटी के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें आपका है बाकी सभी कथन सही है, जो पहला ऑप्शन है सही नहीं है क्योंकि इंडिया में चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है और यहाँ पे छह लिखा है, बाकी तीनों कथन एकदम सही है। अड़तालीस number question, which one of the following does not represent ecological significance of forest. अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, कौन सा वन के पारिस्थितिक महत्व का निरूपण नहीं करता है? तो अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का चार नंबर ऑप्शन सही है, सौंदर्य बोधक और आध्यात्मिक महत्व प्रदान करना, ये वन के पारिस्थितिक महत्व का निरूपण नहीं करता है। मतलब कि आप लोगों का providing aesthetic and spiritual value does not represent ecological significance of forest. Which one of the following is not included in the category of non timber forest product NTFP. आपको फुल फॉर्म भी पूछा गया है, एनटीएफपी क्या है, नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोडक्ट। आगे क्वेश्चन पेपर में आएगा, पूछा भी गया एक दो बार। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन का है एनिमल हाइट्स एंड बोन्स आपका सही उत्तर है। और क्वेश्चन नंबर पचास पे आते हैं, joint forest management was firstly implemented in the state of West Bengal. Option number दो आपका सही उत्तर है। अभी अभी दो क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हो चुके हैं, लगभग 99 या 100% आंसर सही हैं। अगर आपको कोई गलत मिलता है तो जरूर कमेंट करिएगा। अभी आते हैं जून 2022 टर्म एंड एग्जामिनेशन ignou का, उस पर आते हैं और उसका नंबर वन क्वेश्चन आपके सामने है। World commission on environment and development was chaired by. तो एनवायरमेंट यानी कि पर्यावरण और विकास पे जो विश्व कमीशन था, आयोग था, उसको किसने चेयर किया था? तो इसका आपका ऑप्शन है ग्रो हर्लम ब्रेटलैंड ने, जो कि नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर थे। Which one of the following is a decomposer. तो इसमें आपका डिकम्पोजर कौन सा है? Fungi is decomposer. Question number तीन, which one of the following is not one of the priority areas for achieving sustainable development goals. Hindi में देखा जाए तो कौन सा सतत विकास के लक्ष्य का प्राथमिकता वाला क्षेत्र नहीं है? जीरो पॉल्यूशन, यानी कि आपका क्वेश्चन नंबर तीन, शून्य प्रदूषण, ये सही उत्तर होगा। और इंग्लिश में देख सकते हैं zero pollution, option number third.
The main sulphur reservoir in the sulphur cycle is present in the, जो सल्फर साइकिल है, सल्फर चक्र है, उसमें बड़ा सल्फर भंडार किसमें निहित है? तो ये आपका सॉइल यानी कि मिट्टी के अंदर निहित है। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच, और इसको इंग्लिश में देख सकते हैं, soil level four of the trophic level could be occupied by, तो ट्रॉफिक लेवल का लेवल फोर टाइगर या लॉइन आप कह सकते हैं कि द्वारा ऑक्यूपाई किया गया है। और हिंदी में भी सेम है, चीता आंसर होगा। In the biosphere the main land component is known as, biosphere के अंदर जो मेन लैंड कंपोनेंट है वो लिथोस्फीयर है। ऑप्शन एक सही उत्तर है। छह नंबर क्वेश्चन का जीवमंडल में मुख्य भूमि भाग को थलमंडल कहा जाता है। अभी क्वेश्चन नंबर सात पे जो फूड चेन यहाँ पे दी गई है ये किस टाइप की है ये पूछा गया है, तो ये पैरासाइटिक फूड चेन है आपकी। बहुत इजी क्वेश्चन है, आपकी बुक से बिल्कुल डिट्टो लिया गया है। खाद्य श्रृंखला जो दी गई है ये परजीवी आहार श्रृंखला आप कह सकते हैं। अभी क्वेश्चन नंबर आठ पे आते हैं। The discipline of public health was established in Europe after, मतलब कि यूरोप में जन स्वास्थ्य के अनुशासन की स्थापना किस वर्ष के उपरांत की गई थी? 1842, 1842 के बाद की गई थी, 1842 के उपरांत की गई थी। द अकरेंस ऑफ, ये क्वेश्चन है, the occurrence of cyclones may take place when sea water in the tropical belt gets heated above 27 degree Celsius and low pressure areas developed above the water levels. तो यहाँ पे आपका साइक्लोन सही उत्तर होगा। और हिंदी में देखा जाए, जब उष्णकटिबंधीय पट्टी में समुद्र जल 27 डिग्री सेल्सियस या उससे अधिक पर गर्म होता है, जिससे जल सतह के ऊपर कम दाब के क्षेत्र बन जाते हैं, तो चक्रवात का निर्माण होता है। ऑप्शन दो सही है। और आते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन पर, floods in which two countries results in two third of total deaths caused by floods. किन देशों में और किन दो देशों में बाढ़ से मृत्यु संसार के कुल बाढ़ से मृत्यु के दो बटा तीन हिस्सों के कारण होती है? तो आपका यहाँ बांग्लादेश और भारत सही उत्तर है। तो option number one is correct, option India and Bangladesh. The natural defence against tsunami is, ग्यारह नंबर क्वेश्चन, तो मैंग्रोव फॉरेस्ट है, ये नेचुरल डिफेंस है सुनामी के, सुनामी बाढ़ मैंग्रोव फॉरेस्ट के जो है उनको पार जल्दी से नहीं कर पाती आप कह सकते हैं। बारह number question, in MAB programme run by UNESCO, MAB stands for, तो MAB man and the biosphere के लिए प्रयोग किया गया है। और हिंदी में आप देख सकते हैं, हिंदी में भी सेम है। एमएबी कार्यक्रम जो यूनेस्को द्वारा चलाया जाता है, एमएबी तो man and biosphere, option number तीन आपका सही उत्तर है। अब क्वेश्चन नंबर तेरह पे, seed bank is the example of, seed bank ex situ conservation का एग्जाम्पल है, यानी कि सीड बैंक बहिस्थल संरक्षण का उदाहरण है। ऑप्शन एक सही उत्तर है। और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे, if wide diversity in species composition indicates that ecosystem is likely to be more stable in the long term, option one is correct.
प्रजातियों की व्यापक विविधता से सुनिश्चित होता है कि पारिस्थितिक तंत्र की लंबी अवधि में अधिक स्थिर स्थिर होने की संभावना है। और क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे आते हैं अभी। पंद्रह number question, the foresting technique has been the fostering technique has been used to conserve. तो फोस्टरिंग टेक्निक वोपिंग क्रेन आपका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर थर्ड। पालन पोषण तकनीक हुपिंग क्रेन की संरक्षण के लिए उपयोग की गई है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आते हैं, सिक्सटीन पे आते हैं। The unattached organisms in an aquatic ecosystem which live at the interface of air water are known as. तो एयर वाटर इंटरफेस पे रहने वाले ऑर्गेनिजम्स को अनअटैच्ड ऑर्गेनिजम्स जो एक्वेटिक इकोसिस्टम में पाए जाते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो न्यूस्टोन कहा जाता है। आपका पहला उत्तर सही है। हिंदी में भी आप देख सकते हैं। जलीय पारितंत्र में असंलग्न जीव जो वायु तल अंतर्पृष्ठ पर रहते हैं उन्हें पटलक कहते हैं। और इसके बाद next question, brackish water ecosystem include. तो ब्रैक्रिस वाटर इकोसिस्टम में, ब्रैकिस वाटर इकोसिस्टम में क्या होता है? सत्रह number question, series and mangroves, आपका सही उत्तर ऑप्शन नंबर चार। The average salinity in sea water is about, तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट है सी वाटर में सैलिनिटी यानी कि लवणता। Which one of the following is open और heterotrophic system? Question number nineteen, rivers open और हेटेरोट्रोफिक सिस्टम है। Approximately fifty percent of the total world species are present in tropical rain forest. Option एक सही उत्तर है आपका। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, genetic diversity is related to type of species. नहीं आपका, हाँ टाइप ऑफ स्पीसीज करेक्ट उत्तर है। और biodiversity hotspots are regions of high, तो बायोडाइवर्सिटी जो हॉटस्पॉट हैं ये हाई इंडिज्म के क्षेत्र हैं, आप कह सकते हैं high endemicity. Which one of the following statements about the biodiversity is not true? Question number twenty third का सेकंड ऑप्शन सही है। Islands and coastal stretches of India show high number of endemic species, ये सही नहीं है, बाकी तीनों सही है। Ravine is formed due to, तो सॉइल इरोजन के कारण ये दर्रे बनते हैं। दर्रे बनने का कारण है सॉइल इरोजन यानी कि आपका मृदा अपरदन। Option third is correct. Question number twenty fifth पे आते हैं, पच्चीस नंबर क्वेश्चन पे। Finer particles in waste water can be made to settle by using, जो मतलब वेस्ट वाटर में बारीक कण, सॉरी बारीक कण हैं वो कैसे सेटल किए जाते हैं? कास्टिक सोडा का प्रयोग करके। What percentage of global fresh water is available in liquid form? Twenty percent. सत्ताईस, which of the following is not achieved by the addition of manure? सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, कौन सा खाद्य के उपयोग से प्राप्त नहीं किया जा सकता है? डिक्रीज इन सॉइल सैलिनिटी, मृदा लवणता में कमी। Option third is correct.
अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 पे, which of the following sources of energy is non conventional. तो 28 का बायोमास है, ये non conventional source of energy है। 29, which of the following regions in India is the highest producer of mineral oil. तो मिनरल ऑयल का बॉम्बे हाई है, हाईएस्ट प्रोड्यूसर है। Economic development leads to declining growth rates of per capita energy demand in the which of following sector. तो आपका मेरे हिसाब से इंडस्ट्रियल सेक्टर सही उत्तर है, और कुछ जगह पर कॉमर्शियल सेक्टर के बारे में भी जिक्र है, लेकिन मैक्सिमम पॉसिबल इंडस्ट्रियल सेक्टर लग रहा है। अगर आपको इसके अलावा कोई आंसर मिलता है तो ज़रूर प्रूफ के साथ कमेंट करिए, हम उसको पिन करेंगे अगर सही मिलता है तो आपका ऑब्जेक्शन। क्वेश्चन नंबर 31, sludge gas largely consist of, sludge gas methane की बनी होती है। और इसके अलावा inter government governmental panel on climate change IPCC was established in 1988। Which one of the following is not responsible for acid rain. इसका एसिड रेन के लिए क्लोरोफ्लोरोकार्बन उत्तरदायी नहीं है बिल्कुल भी। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 34, which of the following is not a part of 8 national missions for climate change. तो क्लाइमेट चेंज यानी कि पर्यावरण मौसम में बदलाव पे या बदलाव में 8 नेशनल मिशंस हैं, उसका कौन सा इनमें से एक नहीं है ये पूछा गया है। तो आठों आपको पता होना चाहिए तभी आप फाइंड आउट कर पाएंगे। इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है, national mission for hunger and poverty eradication is not a part of 8 national missions for climate change. Basel convention is largely related to. Question number 35, hazardous waste management. Hindi में देखा जाए तो बेसल सम्मेलन मुख्य तौर पर जोखिम भरे अपशिष्टों के प्रबंधन को संबोधित करता है। अभी क्वेश्चन नंबर 36 पे आते हैं, the main function of national green tribunal is. NGT का मेन फंक्शन क्या है? तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का जो मेन फंक्शन है वो है effective and expeditious disposal of cases on environmental issues. Option एक सही है। The air act was amended in, air act को 1981 में इनेक्ट किया गया था और अमेंड किया गया था 1987 में। Which toxic gas was released from chemical plant during Bhopal gas tragedy. Bhopal gas त्रासदी में जो रासायनिक प्लांट था उससे कौन सी टॉक्सिक जहरीली गैस रिलीज हुई थी जिसके कारण ये दुर्घटना घटी थी? तो मिथाइल आइसोसाइनेट, 3 नंबर ऑप्शन आपका सही उत्तर है। Which one of the following is a primary pollutant. इनमें से कौन सा प्राइमरी पॉल्यूटेंट है? तो क्वेश्चन नंबर 39 का sulphur dioxide is primary pollutant, प्राथमिक प्रदूषक कह सकते हैं सल्फर डाइऑक्साइड को। और क्वेश्चन नंबर 40, which one of the following is responsible for depletion of oxygen in water causing harm to aquatic life. 40 number question का तो ह्यूमन सीवेज आपका सही उत्तर लग रहा है।
Question number इकतालीस पे आते हैं और what would be the best method for disposal of radioactive nuclear waste. तो रेडियो एक्टिव न्यूक्लियर वेस्ट का डिस्पोजल करने का बेस्ट मेथड है वो है कौन सा है, ये पूछा गया है underground disposal. Option number two is correct. Which one of the following is not a biological method of waste treatment? Lagooning and tank storage is not a biological method of waste treatment. Next question, which of the following is not a factor requiring new set of ethics for environment? Changing food habits is correct answer. Which one of the following statements related to economic significance of forest is not correct? 44. It protect watersheds and ensure perennial supplies of fresh water. ये आपका सही उत्तर नहीं है, नोट करेक्ट सही नहीं है, सत्य कथन नहीं है, इसलिए आपका सही उत्तर है पैंतालीस। Which one of the following is not one of the causes of deforestation? तो कौन सा वन अपरूपण का कारण नहीं है? इसका आपका आएगा rise in C O two in atmosphere is not one of the cause of forest, यानी कि डिफॉरेस्टेशन आप कह सकते हैं, rise in C O two in atmosphere. Question number छियालीस, India needs about thirty three percentage of its total area under forest to meet the ecological and economic needs. तैंतीस परसेंट क्षेत्र आप भारत को चाहिए अपनी सभी ज़रूरतें पूरा करने के लिए, लेकिन करंट में 24.39% क्षेत्र पर भारत में वन है, ये भी आपका पूछा जा सकता है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, which of the following animals excretes very concentrated urine? तो नोक्टुरल रोडेंट्स आपका सबसे ज़्यादा कंसंट्रेटेड यूरिन होता है उनका। अड़तालीस, the attitude which assigns significantly greater value to human being than any other non human organisms is known as. अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का है एंथ्रोपोसेंट्रिज्म, सही उत्तर आपका है अड़तालीस का। वह मनोभाव जो गैर मानव जीवों से अधिक मनुष्य को महत्व देता है उसे मानव केंद्रित कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उनचास, कौन सा एनविस का केंद्र नहीं है? तो टाटा इंस्टीट्यूट आपका जो है ये एनविस का केंद्र नहीं है मुंबई में, बाकी सभी एनविस के केंद्र हैं। एमपीएन परीक्षण किसका पता लगाने के लिए उपयोग करते हैं आपका? तो इसमें आपका ई कोली आपका करेक्ट आंसर है, ये आपकी बुक से लिया गया है, ई कोली आपका सही उत्तर होगा। अभी आपका आता है नेक्स्ट दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्जामिनेशन, एक दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्जामिनेशन के 50 क्वेश्चन सब स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए। Who developed the concept of determinism? तो पहला क्वेश्चन है फ्रेडरिक रेटजेल ने डिटर्मिनिज्म के कॉन्सेप्ट को डेवलप किया। Which one of the following is not one of the 17 sustainable development goals? फिर से आ गया है, जो सतत विकास के 17 लक्ष्य थे उनमें से कौन सा एक नहीं है? तो जेंडर इनिक्विटी आपका, जेंडर इक्विटी नहीं है। सतत विकास के 2016 से 2030 के बीच जो अचीव करने थे 17 गोल्स, उनमें से जेंडर इक्विटी नहीं है।
अभी क्वेश्चन नंबर तीन, which one of the following is a human modified environment? मानव परिवर्तित पर्यावरण कौन सा है? Is a human modified environment, ये पूछा गया कौन सा है, तो सेंचुरीज हैं, ये आपका सही उत्तर है। इसके बाद which one of the following refers to a position in the food chain? तो फूड चेन के अंदर जो पोजीशन है उसे ट्रॉफिक लेवल कहा जाता है। हिंदी में देखा जाए तो उसे आपका पोषी स्तर कह सकते हैं। जीवमंडल में जल घटक कहलाता है, क्या कहलाता है? पांच नंबर क्वेश्चन है, हाइड्रोस्फीयर कहलाता है। ऑप्शन नंबर चार जलमंडल कहलाता है, ये सही उत्तर आपका है। और इसके बाद question number fifth, in the biosphere water component is known as hydrosphere. Question number छः, sulphur cycle is an example of, sulphur cycle sedimentary cycle का एग्जाम्पल है आपका। अब क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं, यानी कि अवसादी चक्र का एग्जाम्पल है। सेकेंडरी कंज्यूमर्स आर, जो सेकेंडरी कंज्यूमर्स हैं वो कार्निवोर्स होते हैं। और in coniferous forest the soil is, ये भी दोबारा रिपीट हुआ है, कोनिफेरस फॉरेस्ट, फॉरेस्ट के अंदर जो मिट्टी होती है एसिडिक और मिनरल डेफिशिएंट होती है। ऑप्शन वन करेक्ट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, कैमिलियन, एगेमिड और गैको कहाँ पाए जाते हैं? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, उष्ण कंट, आपका ऑप्शन नंबर चार करेक्ट उत्तर है, उष्णकटिबंधीय वर्षा प्रचुर वन में। Which one of the following species excretes very concentrated urine? Nocturnal rodent, ये बहुत बार आपका रिपीट होता है तो ये आप नोट कर लें, जरूर आपका एग्जाम में आता है, बहुत बार रिपीट हुआ है। Unattached aquatic organism which lives at the air water interface is known as neuston, ये भी आपका रिपीट हो रहा है। What is the percentage of fresh water where global distribution of water resources is considered less than three percent आपका सही उत्तर होगा। और अभी आप हिंदी में पास करके देख सकते हैं, अब हिंदी में भी कवर करूंगा वैसे। Which one of the following is a non renewable source of energy? तो नॉन रिन्यूएबल सोर्स कौन सा है इसमें? ये है आपका question number thirteen, mineral deposits. The average salinity of sea water is three point five percent. Which one of the following is not achieved by addition of manure? Decrease in soil salinity is not achieved by addition of manure. Which one of the following is not a part of supporting ecological systems and processes function of forest? सोलह नंबर क्वेश्चन है इसका आपका है acts as a carbon sink. Which one of the following is a consequence of deforestation? सत्रह नंबर क्वेश्चन है, डिफॉरेस्टेशन का आपका क्या कंसिक्वेंस, कंसिक्वेंस है, क्या उससे होता है? तो आपका इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा इंक्रीज्ड सॉइल इरोजन, यानी कि increase in soil erosion due to reduction in vegetation. Which of the following is not a non timber forest product? Non timber forest product, product कौन सा नहीं है ये पूछा गया है, तो इसका आपका फायरवुड है, नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोडक्ट नहीं है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे और nineteen number question, इसका सही उत्तर है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट बायोडाइवर्सिटी के बारे में सही है। Western Ghats have a very high degree of species richness and endemism. An ecosystem with higher diversity will be तो more complex, stable and resistant. पहला ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, which one of the following animals are exclusively found in Brahmaputra valley? Brahmaputra valley में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला जानवर कौन सा है? तो रिनोकोस है, एक्सक्लूसिवली पाए जाते हैं। Which of the following is not a biodiversity hotspot? तो इसमें विंध्या, मध्य प्रदेश की विंध्या और सतपुड़ा की पहाड़ियां हैं, ये बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट नहीं है, बाकी तीनों बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। What percentage of energy needs of India are met by natural gas? About seven percent of energy needs of India are met by natural gas. Sludge gas largely consist of methane. कुछ रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन, ये बार बार पूछे जाते हैं, जरूर ध्यान से आप पढ़ें। Which one of the following is not a non conventional source of energy? तो non conventional source of energy कौन सा नहीं है? Fossil fuel. Which of the following is not an adverse effect of construction of major dams in India? Question number छब्बीस, ऑप्शन फोर करेक्ट है, increase in the ground water level of surrounding region. और क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, fostering is a useful technique for the conservation which has been found useful in, किस में यूजफुल पाई गई है? तो फोस्टरिंग टेक्निक है ये वूपिंग क्रेन में यूजफुल पाई गई है। Mangroves in the coastal areas work against erosion by acting as, इसका है natural bulwark. Which of the following is not an invasive species in India? Question number twenty nine, तो नीम ट्री है, नीम का पेड़ है, ये इन्वेसिव स्पेसीज नहीं है भारत में। बफर जोन के बारे में कौन सा कथन फंक्शन सत्य नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर तीस का जब आप चारों पढ़ेंगे तो इसका आएगा hunting is permitted in those जो इस this zone is not an important function of जो प्रिजर्व्ड एरियाज में बफर जोन है उनका। तो ऑप्शन नंबर चार आपका सही उत्तर होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन इकतीस number, the size of respirable suspended particulate matter R S P M का साइज क्या होता है? One M M to ten M M. अब क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे आते हैं। Fill in the blank size the phenomena of increase in the concentration of pollutants from one link in food chain to another. Question number बत्तीस बायोमैग्निफिकेशन है, इसकी डेफिनेशन ये दी गई है। Which one of the following is a primary pollutant? तो प्राइमरी पॉल्यूटेंट कौन सा है? Carbon dioxide is a primary pollutant. High level of B O D indicates decreasing levels of dissolved oxygen in water. High level of B O D बताता है हमें। Underground disposal is preferred for the disposal of radioactive nuclear wastes के लिए अंडरग्राउंड जो वेस्ट डिस्पोजल मेथड का प्रयोग किया जाता है। अभी क्वेश्चन नंबर छत्तीस पे आते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन का जो है सिंगल यूज प्लास्टिक ड्रेन्स को क्लॉग करते हैं, जानवरों को नुकसान पहुंचाते हैं, तो ये ऑप्शन वन करेक्ट है, one and two are correct. Eutrophication in water bodies is caused by, सैंतीस number question, phosphates and nitrates के द्वारा की जाती है। Which of the following is not true for C F Cs, तो इस अड़तीस number question, unaffected by UV radiation in upper atmosphere, ये आपका सही नहीं है कथन। Which one of the following is use to measure the concentration of ozone, तो डोबसन यूनिट है, डी यू भी लिखते हैं शॉर्ट में, डोबसन यूनिट में ओजोन की कंसंट्रेशन मेजर की जाती है और वन डोबसन वन पीपीबी के बराबर होता है। What is the approximate percentage of solar radiation which is absorbed by the atmospheric gases, तो आपका बीस परसेंट करेक्ट उत्तर है। अभी आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फोर्टी वन पे, the provision for environmental protection in our constitution was made in which year, तो इसका नाइनटीन एटी के अंदर प्रोविजन बना था और wild life protection act enact हुआ था नाइनटीन सेवेंटी टू में। Which of the following is not seventeen categories of polluting industries identified by Central Pollution Control Board, forty three number question है, तो food processing. Projected world population by two one double zero will would be eleven point two billion is correct answer, ये आपकी बुक से लिया गया है। और match the following environmental influence है और कैटेगरी है, तो सेम पहले भी आया है। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का आपका ऑप्शन टू करेक्ट है, आप पढ़ सकते हैं, बहुत ईजी है। अभी आते हैं फोर्टी सिक्स पे, which one of the following areas in India does not fall under seismic zone, seismic zone में कौन सा क्षेत्र भारत का नहीं आता है, तो असम है, वो सिस्मिक जोन में नहीं आता है, जहाँ पे असम में भूकंप कम आते हैं, बाढ़ ज़्यादा आती है। चंडी प्रसाद भट्ट आप लोगों का चिपको मूवमेंट से एसोसिएटेड है, ये पूछा गया है। और अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का है आपका स्टीवर्डशिप है, teaching that all living organisms have values and rights regardless of whether they are useful और not refers to stewardship. Using English only for material communication to non English speaking communities is an example of, तो ये आपका किसका उदाहरण होगा, प्रोसीजरल इनिक्विटी का। Which one of the following is not an NVIS centre, फिर से आ गया एनविस का सेंटर कौन सा नहीं है, तो पचास नंबर क्वेश्चन है आपका, एनविस का सेंटर नहीं है, T I F T I F R Mumbai एक एनविस का केंद्र नहीं है। अब लाते हैं लास्ट पे एकदम, दिसंबर सॉरी जून दो हज़ार तेईस टर्म एंड एग्जामिनेशन के फिर से करेक्ट आंसर आपको दिखाऊंगा। तो अभी जो दिसंबर दो हज़ार तेईस टर्म एंड एग्जाम के फिफ्टी क्वेश्चन कवर करेंगे, बहुत स्पीड में कवर करने वाले क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो चुकी है, और करेक्ट आंसर्स मैं आपको दिखाऊंगा सिर्फ बहुत स्पीड में। पहला है, who was the chairperson of the committee that submitted the report titled our common future, तो आपका इसमें ब्रटलैंड वाला Gro Harlem Brundtland correct answer है। और सेकंड का नॉन ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट आपका आएगा ऑर्चर्ड्स।
Third, United Nations Conference on Environment and Development in 1992 was organised at Rio de Janeiro. Correct option होगा आपका क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर है। पांच का फूड चेन हर्बीवोर्स रिप्रेजेंट, तो हर्बी जो ट्रॉफिक लेवल सेकंड है इसको रिप्रेजेंट करते हैं herbivores. The large reservoir of sulphur on earth surface is soil and sediments, correct answer है छह का ऑप्शन नंबर एक। अब आते हैं सात नंबर क्वेश्चन पे, which one of the following is known as primary community? तो lichen is known as primary community. The predominant predatory bird in the desert ecosystem is, इसका आठवां नंबर क्वेश्चन है कि मरुस्थल पारितंत्र में प्रमुख परभक्षी पक्षी कौन सा है? तो आपका आएगा Gyps bengalensis. Option four is correct answer. ये आंसर आपकी बुक से लिए गए हैं। Question number नौ, the unattached organism in an aquatic ecosystem which lives at the interface of air water is known as. Question number nine का न्यूस्टोन इज करेक्ट आंसर। ये बार बार रिपीट हो रहा है। In ocean which zone is a shallow and rich in species with high productivity? इसका आपका neritic zone is correct answer. Which one of the following forest has the most diverse communities? Tropical rain forest correct answer. Loss of water in vapour form from the plant is known as transpiration. Which one of the following is an economic impact of drought? Loss of crop, फसलों की हानि। The type of soil found in the Deccan Malwa plateau of western and central India is 40 number question का आपका काली मिट्टी करेक्ट आंसर होगा, black soil. Which one of the following is not a major cause of land degradation? तो development of watershed is not a major cause of land degradation. और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है ये पूछा गया है, तो इसका आपका ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर होगा। It has been estimated that India needs 33% area under forest to meet the ecological and economic needs. Bar bar repeat हो रहा है। NTFP non timber forest product, non timber based forest product, option दो सही उत्तर है। बहुत इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, प्रीवियस पेपर से रिपीट होते हैं। Which one of the following diversity is known as fundamental currency of diversity? तो ये पूछा गया क्वेश्चन नंबर 19, तो जेनेटिक डाइवर्सिटी आपका सही उत्तर है। Question number 20, which one of the following biogeographic zone covers the largest area in India? Bharat में सबसे ज़्यादा कौन सा एरिया कवर करती है जोन? तो ये आपका सही उत्तर होगा वेस्टर्न घाट्स। सॉरी, 21 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं फिर से।
Western Ghat is correct answer, option D. Which one of the following is not true about the India as a mega biodiversity country? तो भारत के बारे में कौन सा कथन इसमें से सही नहीं है? तो इसमें ऑप्शन नंबर आपका मैं करेक्ट बताने वाला हूँ, तीन सही नहीं है क्योंकि भारत में चार हॉटस्पॉट हैं, चौंतीस ग्लोबल जो है उनमें से यहाँ पे छः लिखा है, इसलिए इस कथन सही नहीं है। और इसके बाद in India the first wave and tidal energy project was set up at Vizhinjam in Kerala. Which one of the following sources contributes maximum electricity in India? इसका आपका आंसर होगा कोयल, कोयला। Which one of the following source of energy is used maximum in rural India? तो रूरल इंडिया में आपका क्वेश्चन नंबर पच्चीस का बायोमास यानी कि ईंधन का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। और इसके बाद आते हैं आगे, maximum population that can be supported by the resources of planet at a given level of technology is known as. Question number छब्बीस का आपका बायोफिजिकल कैरिंग कैपेसिटी सही उत्तर होगा। और क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का which one of the following is an example of selective distribution of species, sorry selective destruction of species? तो इसका पैसेंजर पिजियन आपका है, ये सही उत्तर है, जिसको खाने के लिए मैक्सिमम मारा गया है। और which one of the following is an invasive species in the semi arid areas of India? तो इसका आपका मैस्किट जो है ये आपका सही उत्तर है। Which one of the following is not an ex situ conservation of biodiversity? तो इसका नेशनल पार्क्स एंड सेंचुरीज आपका सही उत्तर होगा। और फिर से तीस नंबर में मैच द करेक्ट वंस आया है और थर्टी नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर आपका तीन सही उत्तर होगा, आप मैच कर सकते हैं। इकतीस number question, which one of the following is a non point source of pollution? Agriculture run off आपका सही उत्तर है। और क्वेश्चन नंबर बत्तीस पे आते हैं तो बत्तीस का आपका स्मोक सही उत्तर है, नेचुरल पॉल्यूटेंट स्मोक नहीं है। और फुल फॉर्म ऑफ टीडीएस क्या है? वो है total dissolved solids. Question number चौंतीस, डेसिबल ए मेजर्स, ये आपकी pitch and pressure of sound को डेसिबल ए के द्वारा मेजर किया जाता है, ऑप्शन चार सही उत्तर है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, हजार्डस वेस्ट का करेक्टरिस्टिक कौन सा नहीं है? तो आपका पंगेंट ऑर्डर ये करेक्टरिस्टिक नहीं है। और physical treatment of hazard waste कैसे किया जाता है, इनमें से बेस्ट मेथड कौन सा ही पूछा गया है। तो छत्तीस नंबर क्वेश्चन का जो लेगुनिंग है अनुपन, वो सही उत्तर होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस पे। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, इसका आपका सही उत्तर होगा incineration. The Intergovernmental Panel on Climate Change IPCC was established in 1988. Maximum concentration of ozone is found in stratosphere. Which one of the following is not an effect of acid rain? तो ये आपका वन ऑप्शन सही है, increase in temperature of earth surface. Earth summit 2002 was organised at.
इकतालीस नंबर क्वेश्चन आपका है, तो जोहान्सबर्ग में अर्थ समिट आपकी 2002 में ऑर्गेनाइज की गई थी। और zonal branches of national green tribunal आपकी जोनल ब्रांच भोपाल में स्थित है। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन का आपका आंसर होगा वो होगा in which of the articles in the constitution of India the state shall endeavour to protect and improve the environment and safeguard the forest and wild life of the country, 48A। Question number 44, the major factor responsible for increase in population between 10,000 BC and 1800 AD was largely due to of increasing birth rates coincided with the growth of agriculture. Which of the following diseases cannot be regarded entirely as genetic? 45 नंबर क्वेश्चन का आपका सिंजोफ्रेनिया है, उसे जेनेटिक टोटली नहीं कहा जा सकता। और क्वेश्चन नंबर 46 पे आते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर इसका थर्ड सही आंसर है, करेक्ट मैच आप कर सकते हैं, बार बार पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 47 पे अभी आएंगे, तो 47 number question, Silent Valley is located along the river of Kunthi. और new set of environmental ethics creation के लिए कौन सा फैक्टर नहीं है ये पूछा है, तो advancement in science and technology. Who wrote the essay the land ethics? Land ethics प्रस्ताव एल्डो लियोपोल्ड ने लिखा था। और कौन सी स्टेटमेंट फॉल्स है, तो इसकी चार में से थर्ड नंबर स्टेटमेंट है ये फॉल्स है, बाकी तीनों सही है। तो ये क्वेश्चन आपके 250 क्वेश्चन लगभग 5 टर्म एंड एग्जाम के मैंने कवर किए हैं, तो सभी क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं अपनी तरफ से। 99 क्या 100% सही है, कोई एक दो मिस्टेक होती है तो आप प्रूफ के साथ कमेंट करिए और पर्टिकुलर पेज नंबर मेंशन करके ignou की बुक का, ताकि हम उसको रेक्टिफाई कर सकें। और इन आंसर्स को मैं एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ फाइल का लिंक दूंगा, आप उसे डाउनलोड करके आंसर की कंप्लीट क्वेश्चन पेपर के साथ वीव कर सकते हैं। ये 1 वीक के अंदर वीडियो अपलोड होने के अवेलेबल करा दी जाएगी। AIS EDUCATIONS YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह के सेशंस आपके लिए हम लेकर के आ सकें। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ignou के नए अपडेट के साथ।